नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल laxmigardening में। दोस्तों आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कि आपको अपने आम के पेड़ में NPK का स्प्रे कब करना है। वैसे तो दोस्तों मार्केट में NPK बहुत ही अलग-अलग प्रकार के अवेलेबल होते हैं। इस वीडियो में आज हम आपको जानकारी देने वाले हैं कि आपको कौन सा NPK लेना है और अपने आम के पेड़ में किस अवस्था में करना है। NPK का स्प्रे वैसे तो बहुत ही अलग-अलग प्रकार की फसलों में करते हैं, सब्जी वर्गीय, फल वर्गीय या फिर अनाज वर्गीय। आज हम आपको ऐसे NPK के बारे में जानकारी देने वाले हैं जिनका आपको अपने आम के पेड़ में स्प्रे करना है। उससे क्या फ़ायदे होंगे, कितनी मात्रा में लेना है, किस कंपनी का लेना है और इससे अलग-अलग क्या हमें बेनिफिट मिलने वाले हैं, पूरी चीज़ के बारे में हम ए टू जेड जानकारी आपको आज इस वीडियो में देने वाले हैं। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। किसान भाइयों, आपको अपने आम के पेड़ में NPK का स्प्रे दो अवस्था में करना चाहिए। सबसे पहली अवस्था तब जब आपके आम के पेड़ की जो बौर है वह फुलाने वाली, यानी उसमें फूल लगने वाले हों, तब आपको अपने आम के पेड़ में पहला स्प्रे कर देना चाहिए। दूसरा स्प्रे तब करना चाहिए जब आपके आम के पेड़ में फल लगने वाले होते हैं। दोनों अवस्थाओं में अलग-अलग प्रकार के NPK का स्प्रे होता है। इस वीडियो में आज हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं पहली अवस्था के बारे में। जब आपके आम के पेड़ में फूल लगने वाले हो, यानी आपकी बौर फुलाने वाली हो, तब आपको पहला स्प्रे कर देना चाहिए। पहले स्प्रे में जो NPK का इस्तेमाल होता है उसका नाम है NPK zero बावन चौंतीस। NPK एक प्रकार की घुलनशील खाद होती है जो पानी में बहुत ही तेज़ी से घुल जाती है। दोस्तों NPK zero बावन चौंतीस में बावन परसेंट जो होता है वह होता है फास्फोरस और जीरो परसेंट नाइट्रोजन होता है, साथ में चौंतीस परसेंट पोटेशियम होता है। इसका काम यह होता है दोस्तों, ये आपके पौधे में फ्लावरिंग को तेज कर देता है। साथ में दोस्तों इसका जो रिजल्ट होता है वो आपको एक सप्ताह के अंदर देखने को मिल जाएगा यदि आप इसका स्प्रे अपने आम के पेड़ के ऊपर कर देते हैं। इसका जो मुख्य काम होता है वो अधिक मात्रा में फूल लाना होता है। दोस्तों हमारे आम के पेड़ में जितना ज़्यादा फूल आएगा उतना ज़्यादा फल लगेगा, ये बात आप ध्यान में रखें। इसलिए आपको NPK zero बावन चौंतीस का स्प्रे जरूर करना चाहिए। साथ में इससे एक फ़ायदा ये होता है कि ये आपके जो पौधे होते हैं उसमें बहुत तेज़ी से विकास करता है, यानी इसकी जो जड़ें होती हैं पौधे की बहुत तेज़ी से ग्रो करती हैं और गहराई में जाती हैं, जिससे क्या होता है जो ज़मीन की गहराई में तत्व मौजूद हैं वह बहुत तेज़ी से अवशोषित करती है और पौधे के विकास में बहुत ही अहम भूमिका निभाती है। इसलिए NPK zero बावन चौंतीस का स्प्रे हमको तब करना चाहिए जब हमारे आम के पेड़ की में बौर फुलाने वाली हो, यानी उसमें फूल आने वाले हों, तभी स्प्रे करना चाहिए। यही इसका सही टाइम होता है। अब हम बात करते हैं इसकी डोज आपको क्या लेनी है। दोस्तों आपको इसकी डोज पर लीटर 10 से 15 ग्राम रखनी है।
अगर आपका जो आम का पेड़ है उसमें पंद्रह लीटर पानी लगता है तो आपको सौ से डेढ़ सौ ग्राम इस्तेमाल करना है, पर लीटर दस से पंद्रह ग्राम। बड़ा पेड़ है तो पंद्रह ग्राम इस्तेमाल करें, छोटा पेड़ है तो दस ही ग्राम इस्तेमाल करें, बहुत ही पर्याप्त मात्रा है, यही आपके लिए इनफ रहेगा। अब हम चर्चा करते हैं दूसरी अवस्था के बारे में, जब हमारे आम के पेड़ में फल लगने वाले हों। दोस्तों, यह बिल्कुल ही अलग अवस्था होती है। इसमें क्या होता है, हमारे आम के पेड़ में फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाती है, यानी उसमें फल लगने लगते हैं। फल लगने के टाइम पे आपको N P K zero zero पचास का स्प्रे करना चाहिए। इसमें नाइट्रोजन जीरो परसेंट होता है, फास्फोरस जो होता है जीरो परसेंट होता है, इसमें सिर्फ पोटेशियम जो होता है पचास परसेंट होता है। जब हमारे आम के पेड़ में फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाती है तब हमारे पेड़ को सिर्फ पोटेशियम की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि पोटेशियम का काम ये होता है कि वह हमारे आम के पेड़ में फ्रूटिंग को बढ़ाता है, यानी अधिक मात्रा में फल लगेंगे, बड़े फल लगेंगे, साथ में फल जो होते हैं वह देखने में चमकदार होंगे और उनका आकार बड़ा होगा, साथ में खाने में भी स्वादिष्ट होंगे। N P K zero zero पचास का जो मेन काम होता है वह अधिक मात्रा में फ्रूटिंग, मतलब अधिक पैदावार को बढ़ाना, यही इसका काम होता है। इसीलिए यह दो अलग-अलग अवस्थाओं में किया जाता है, यानी फ्लावरिंग के समय अलग NPK इस्तेमाल किया जाता है और फ्रूटिंग के समय अलग NPK इस्तेमाल किया जाता है। मैं आपको इसीलिए आज सजेस्ट कर रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से, अगर आप इस बात से अनभिज्ञ नहीं जानते हैं तो इस वीडियो के माध्यम से जान लें और अपने आम के पेड़ में इसका इस्तेमाल करें, तभी आप एक अच्छा उत्पादन अपने आम के पेड़ से ले सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी मात्रा की। दोस्तों, आपको वही सेम मात्रा लेनी है, पर लीटर दस से पंद्रह ग्राम। हमारे यहाँ जो स्प्रे पंप आता है वह पंद्रह लीटर का होता है, इसलिए हम पर उसे हम बोलते हैं टंकी, और पर टंकी की डोज हम जो रखते हैं वह सौ से डेढ़ सौ ग्राम रखते हैं। उसमें पंद्रह लीटर पानी आता है। पर लीटर पानी के हिसाब से हम दस से पंद्रह ग्राम हम आपको रिकमेंड कर रहे हैं। बड़ा पेड़ है तो पंद्रह ग्राम इस्तेमाल करें, छोटा पेड़ है तो दस ही ग्राम इस्तेमाल करें, इतना डोज आपके लिए इनफ रहेगा। दोस्तों, NPK का स्प्रे करने से हमें जो फ़ायदे होते हैं बहुत ही अच्छे होते हैं और ये बहुत ही तेज़ी से रिजल्ट शो करता है और पानी में बहुत ही तेज़ी से घुलनशील होता है। और एक ख़ास बात यह होती है दोस्तों, जैसे हमारा बहुत ज़्यादा बजट नहीं है, हम बहुत पैसा नहीं खर्चा करना चाहते हैं, तो कम पैसा खर्च करके भी हम अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। इसकी जो मार्केट में रेट होती है डेढ़ सौ रुपये के जी मार्केट में अवेलेबल होता है। आप चाहे दयाल कंपनी का ले लें, अभिमन्यु कंपनी का ले लें, इफ़को कंपनी का लेंगे तो वो भी डेढ़ सौ से दो सौ रुपये के अंदर आपको एक किलो के पैकेट आसानी से मार्केट में अवेलेबल है, ले सकते हैं आप। तो बहुत महंगा नहीं है आपके लिए, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने आम के पेड़ में और आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलकर जाएगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा।